मुझे विचेता आप सब ठीक होंगे सही होंगे सलामत होंगे यह विडियो किस चीज के लिए है आज मैं डिस्कुस करने जा रही हूं वह स्किन रिलेटिड चीज क्योंकि बहुत सारे कमेंस रियाते हैं कि मेरी स्किन काली हो गई है इसको मैं सही कैसे करूं मेरी स्किन डल होगी सही कैसे करूं यह जो सब चीजे हो रही है वह अपके टीट्मेंट के कारना आपकी जो मेडिसीन है इतनी सारी 18-19 अपनी स्किन को रिवाइब करने के लिए जो आपकी स्किन है दुबारा से जो है उसमें सिर्फ दलने शली जाएगी फ्रेश दिखेएगी और जो नेक्ट्स सेग्मेंट में जिसमें आप देखोगी क्या tips में आपको बताऊँ तो जो फिर्स चिप है जब भी आपका टीट्मेंट ख़तम हो तो आपको खुश रहना है जुश रहना एक भोग जादा जरूरी है इंटर्नली उससे के ओड आपकी इम्यूनेटी भी बढ़ते लेकिन अब treatment भी खतम हो गया है अब तो एक और खुशी का मौका मिल गया है वो कड़ी कड़ी दबाईया नहीं आपको खानी पड़ेगे तो first reason जो है आपको खुशी का यही है कि treatment से छुटकारा मिल गया ठीक होगे और आपको खुश रहना है वो आपके internally जो है आपका skin को glow करने में help करेंगा तो first thing I hope आप इसको याद रखेंगे कि बहुत ही छोटी सी चीज़ है बहुत ही essential है I hope you will remember this thing second जो है आपको इस जिसके बारे में बिल्कुल नहीं सोचना है मेरी skin पर यह है मेरी skin पर यह है ऐसा वैसा कुछ नहीं सोचना है मेरी शादी होगी नहीं होगी you have not to think about this thing पता क्यों कि आप सोच यह तो आप स्ट्रेस हो जाओगे यह कुछ time के बाद धीरे धीरे जो है ठीक हो चाहिए चाहिए आपको इसके बारे में बिल्कुल ही सोचना है अब रही थर्ड चीज आप बोल रहे होगे कि यह तो हमें ऐसे ही बता रहे है खुश रहना है सोचना नहीं है इसे क्या है यह बहुत सारी चीज़ होती जो बहुत सारे लोग आपको नहीं बताते है यह बताते हैं लेकिं यह सारी चीज़ नहीं बताते क्योंकि इंटर्नली अफेक्ट करती है आपके स्कीन को ठीक है तो थर्ड चीज जो आपको करनी है वह है जूस जूस के वाल लुकर डाइट आपको ज्यादा रखनी है लुकर ड़ पानी आपको ज्यादा पीना है पानी क आपने स्मूधी पीली आपने जूस पीलिया और फुरुटी जो जूसी वेजिटेबल्स है वो खाये तो इसे क्यों आपका लिकर्ट इंटेक जो है आटमें बोडी में जादा हो जाएगा इसे क्यों बोडी से टॉक्सिक निकल जाएंगे जो पहले थी वैसे होने में भीणा में बनीड़ी तो बैसे क्यों डुस के का जुक्त है दो वकिलर जूस्त है कि मैंने इसका लाइक काफी में जब सर्द्य थी तो मैंने बहुत जादा भी जादा भी यूज किया है खाया है पर अभी थोड़ा सब्रसात हम ने चोड़े तो दौड़ा में स्टार्ट कर रही हूं इससे मेरी स्किन मैंने में प्लीर होगी थी लेशर के बलो दिखना अनार है अनार जूस प्लीया अब मिक्स वूट भी बना सकते हो कभी कभी पपाया का जूस ले लो तो ऐसी चीज़े पपाया शेक बना लो ऐस ऐसी चीज़े अड़ करो जु लुक्रड फॉर्म में हो बट उनका बेनिफिट भी आपको ज्यादा हो तो मैं क्या कर रही हूँ मैं क्या चिराटान iPhoneúpի को बताती हो तो मॉर्नीन में में डाया हुआ है कいきा में श्मूदी बनाती हो मैं क्या यूज कर दिय गते हम बेज़टेबल का नहीं बनारी है आज कम चीह पर स्वें ऑसना लुटान पंद डाव जैसे की आपल हो गया आपको अपको अपनी क्लीन रखनी है डिटोक्सिफाई अपने बॉड़ी को करते हैं अपको शुरू हो जाएगी तो यह चीज आप ले सकते हैं इसके अलावा जो है डाइट आपको अपनी क्लीन रखनी है अपको अपनी बॉड़ी को करते हैं अपको बाहत का भुछ नहीं खाना है अपको घर का डाइट ले आपकी ओवरॉल हेल्थ भी सेट होगे आपकी स्किन भी सेट हो जाएगी तो आपको यह जो टिप्स हैं यह चोटी टिप्स हैं को ऐसे नहीं बताएगा बहुत सरी रेमेडि बँभी नहीं बिख्या़ हो कि अपको एपसी बस्टेरम कैसे आप पर डाइग कर सकते हो शोलिग लाएगर के तो आप गभी चेंज़ कर सकते हो इसमें डिके जो मैंने बताया वह एक ही है ऐसे बहुत सारी चीजी जो सिजनल जो फूट्स या वेस्टेबल उन्को यूज़ करें लेकिन फूट्स में फूट्स यूज आपको यूज़ करें तो इससे क्या होगा आपका सिंस्ट्रम में सही होने लगे गाना तो वह जल्दी खराब दूग यह रेमडी लगा लो यह क्रीम लगा लो यह ऐसा करो बहार से आपको help करेगा no doubt इंटर्नली जब आपको जो system में सही होने लगेगा न तो वह जल्दी खराब भी नहीं होगा वह आपकी immunity को भी strong करेगा skin को भी strong करेगा as well as your hairs तो I hope आप यह सब चीज़े जो इंप्रीमेंट शुरू करना करतेंगे तो क्या दे चीज़े मैंने बताया में रिवाइस करते हूं आप लोगों के लिए पहला टीट्मेंट खत्म हो जाए तो आपको उसके बारे में सोचना नहीं है कि बारे में नहीं सोचना है ठीक है और ना अंदर से हसोगे अंदर से खुशी जाहर करोगे वह आप वेसे ही बहुत सुरुत लगोगे तो यह जीज़ आपको ध्यान में रखनी है उसके सासत कहे है जो मैंने स्मूदी बरताई या वह आपको लेनी है या जूस आप ट्राइ कर सकते हो भी तूट का हो गया गाजर का हो जीज़ा ओटकीना जीज़ा है यह उसके सुरूरा है कि ईनका हे दिककत भाट सिकनल धोररीदि मेर्जा करते हो पुरियह ऩाल जाता है टाइस में रखने यहां को भी बएसे उसके हे ऊक्तुर्स आपको शेब्सक्राइक हो यह ए तुक्षरू होट जया है जो एज जी़ाद चोटी हैं लेकिन बहुत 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 ज्यादा कुरूशल है जब आप करोगे महीना बर करोगे आपको हलका हलका असर पक्का दिखना शुरूर हो जाएगा मैं यह गरंटी नहीं देती कि आपको यह रेमेडिन करों तो यह गोस्ता मुझे ने बट इंटर्नली आप स्टार्ट करोगे सिस्ट्म को सेट करना तो पक्का आपको रिजर्स दिखेंगे हाँ इत कि टेक टाइम में यह नहीं कहती दस तिन में पर दर दिन में टेक टाइम एक मिना भी देड़ मिना भी हो सकता है बट आपको असर दीखेंगा जरूर कि मेरा अब लाइक में को फाइवियर्स होगे है तो मैंने बट मुझे अपनी स्किन में जो डिखना शुरू हो मैं पाइन आपको रेगुलर ले घी सो मेरी सकीन काफी क्लियर होगी तो मुझे किसी में जरूरत नहीं पढ रही थी यह कुछ भी जूरूरत नहीं पढ रही थी तो नैचुरी ग्लो होना स्किन जटा वो शुरू हो गई है मेरी दो आई हो पीये टिप्स जो हैं आपको पंस झाल